हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल IQ Ranker में आप सभी का स्वागत है। आज हम 19 अक्टूबर के फ़र्स्ट शिफ्ट के Delhi police head constable ministerial के पूछे हुए जितने सारे सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी का क्वेश्चन को शुरू करते हैं। तब तक अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कार्ली की जो गुफा है ये कहाँ स्थित है? तो कार्ली गुफा आपका महाराष्ट्र में स्थित है। पहला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था आज उन्नीस अक्टूबर की शिफ्ट में ये कि दिल्ली चलो का जो नारा है ये किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया है। ये क्वेश्चन कल भी पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि कुमायूं हिमालय जो है ये किन दो नदियों के बीच में स्थित है? तो कुमायूं हिमालय की बात किया जाए तो कुमायूं हिमालय सतलज और काली नदी के बीच में कुमायूं हिमालय स्थित है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? आईपी का full form internet protocol IP का फुल फॉर्म होता है। एक क्वेश्चन पूछा गया है कि ठोस से सीधा गैस में जो कन्वर्ट हो रहा है, ठोस से सीधे गैस में परिवर्तन होने वाली क्रिया को क्या कहते हैं? इस क्रिया को कहते हैं उदर्पातन। कर्पूर इसका जो है काफ़ी अच्छा उदाहरण यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। नौसादर हो गया, ये सारा का सारा सीधा ठोस से गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं बिना लिक्विड फॉर्म में इंटर किए हुए। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था ईमेल जो होता है, ईमेल का जो फर्स्ट नेम होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो ईमेल का जो फर्स्ट नेम होता है उसको हम एक नाम देते हैं जिसको बोलते हैं कि यूजर नेम। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया जब कोई भी ईमेल हम किसी को मेल सेंड करते हैं तो कहीं ना कहीं रिसीव तो होगा ही, मेल आता है तो वो मेल किस में आता है? तो आपको मालूम होना चाहिए आपका इनबॉक्स में आता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन पूछा गया था इंडियन मिलिट्री जो एकेडमी होती है आईएमए का मुख्यालय जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित आपका देहरादून में। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था एफ टू जो कुंजी है, एफ टू कुंजी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? एफ टू कुंजी का प्रयोग जो है आपका इसका किसी यानी चूज किया हुआ जो फाइल होता है या फोल्डर होता है उसका नाम बदलने के लिए हम एफ टू की का प्रयोग करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा हुआ था गणगौर जो महोत्सव है ये किस मौसम में आने से पहले मनाया जाता है? तो गणगौर महोत्सव इसका ऑप्शन तो नहीं मिल पाया। बेसिकली गणगौर महोत्सव होली का जो है दो दिन बाद यानी स्टार्ट हो जाता है, यानी चैत का दूसरा दिन से ही आपका गणगौर महोत्सव स्टार्ट, और चैत महीना के बाद से आपका क्या हो जाता है, गर्मी पड़ना स्टार्ट हो सकता है। आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि इसका ऑप्शन क्या था। मेरे ख्याल से ये गर्मी मौसम के पहले मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कुचिपुड़ी जो नृत्य है, ये नृत्य मालूम होना चाहिए आपको, आंध्र प्रदेश का ये नृत्य है कुचिपुड़ी, ये किस देवता को समर्पित है? ये किस देवता को समर्पित है? ये है आपका कृष्ण भगवान को समर्पित है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था कि 2022 में जो है संविधान में कुल कितने मौलिक कर्तव्य हो गए थे? 2022 में संविधान में टोटल ग्यारह मौलिक कर्तव्य हो गए थे। अगर बात किया जाए तो मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी? मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य की संख्या दस थी और ये दो हज़ार ग्यारह में। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछ, सॉरी, मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य नहीं थे, ये सॉरी मेरे गलती से निकल गया। मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य क्या थे? ये नहीं थे। और इससे पहले कितने? टोटल दस ही मौलिक कर्तव्य थे। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है, पीएम डिवाइन योजना जो कि इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो एक जून 2020 को पीएम डिवाइन योजना की शुरुआत हुई। एक क्वेश्चन पूछा गया था, मीराबाई चानू जो है ये टोक्यो ओलंपिक में किस वर्ग में सिल्वर मेडल जीती है? तो उनचास किलोग्राम का जो भार वर्ग है इसी में इन्होंने सिल्वर मेडल जीती थी। ये थे सारे के सारे क्वेश्चन जो कि आज के शिफ्ट में पूछे गए हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हुआ हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। Thanks for watching.